महराष्ट में अकोला के बालापूर विधान सभा चुनाव शेत्र में MIM उमिद्वार डॉक्टर रह्मान खान के लिए सभा को संबोधित करने आए असद्दु दिन ओवेसी ने भाश्पा सरकार और कॉंग्रिस पर निशाना साधा केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि गलत आर्थिक नीतियों की वज़ा से ही देश का GDP गिरा है जिसकी वज़ा से आर्थिक मंदी पूरे देश को भुगतना पड़ रहा है आज हर कोई देश में आर्थिक मंदी का शिकार है बड़े बड़े उद्योग और वैपार पूरी तरह ठप हो चुके है किसान बहुत जादा परिशान है और आत्महत्या कर रहे है वहीं GST के कारण कई युवा बेरुचकार हुए है इन सब के लिए जिम्मिदार केंद्र सरकार की गलत आर्थिक नीती है इन मुद्दो को चुपाने के लिए केंद्र सरकार देश के लोगों का ध्यान धारा 370 और जाती वाद के मुद्दो पर लगा कर इस ओर से ध्यान हटाना चाह रही है कॉंग्रेस पर निशानत साथते हुए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पूरी तरह बिखर चुकी है इसमें कोई दम नहीं रहा और लोग नया विकल्प चुणने में लगे हुए है OVC को सुनने आए हजारों लोगों का जन सैलाब देखकर विपक्षी खेमे में हल्चलती इस हो गई है पूरे अकोला जिले के चुनावी शेत्र में सबसे बड़ी सभा होने का चर्चा नागरिक कर रहे है जाओ आए है आए है आए आए बादाए है आए है दोस्तों और मुझ्व लोगों मैं आपको यह पैखांदेने आया हूँ हमारे बुज़र्गों से गुजारिश करने आया हूँ कि आपकी सर्परस्थी की ज़रूरत है मैं नौजवानों से अपील करोगा कि इस तारिफ में जिन अपने होट का इस्टबाल करिए और तूरी अपने अफ़ादे खांदान को लेकर पोलिंग बूर्ट पर जाये सौ फीसद अपनी पोलिंग कराये तभी जाकर हमारी काम्याबी यहां पर यकीन होगी मैं फिल से आपके शुक्रिया दा करता हूँ माज़रत चाहता हूँ अस्सलाम अलेकूं रहामतुल्ह